Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर की थी जिसमें अपने आप ग्रो हुए कुछ प्लांट्स आपसे शेयर किए थे। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए, उसमें ऑक्सैलिस भी था, तो इसके बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। ये वुड सॉरल फैमिली का प्लांट है जिसमें येलो फ्लावर वाला प्लांट भी आता है जो कि ऑक्सैलिस स्ट्रिक्टा कहलाता है, और ये पिंक फ्लावर वाला प्लांट कहलाता है oxalis debilis. इसको पिंक वुड सॉरल भी कहते हैं। ये एक फ्लावरिंग प्लांट है और इसमें डिफरेंट वैरायटी होती हैं, लगभग 500 से भी ज़्यादा स्पीशीज़ हैं इस प्लांट की। और इस वैरायटी में पिंक कलर के फ्लावर्स आते हैं जो कि एक फ्लावर स्पाइक आती है, उस पर दो, तीन, चार, पाँच ये प्लांट्स के अकॉर्डिंग जितना हेल्दी प्लांट होगा उतने ज़्यादा फूलों का गुच्छा बनकर तैयार होता है। कुछ कुछ ये प्लांट बटरफ्लाई जैसा भी लगता है, इसीलिए इसको बटरफ्लाई प्लांट भी कह देते हैं क्योंकि तितली जैसा ये दिखाई देता है। इसकी पत्तियाँ गर्मियों में और रेनी सीजन में ये ज़्यादा दिखाई देता है और तभी इसके फ्लावर्स आते हैं। सर्दियों में थोड़ा ये कम हो जाता है क्योंकि एक तरह से डोरमेंट सीज़न ही आप समझ लीजिए, स्लो ग्रोथ होती रहती है, लेकिन फ्लावर्स आपको सर्दियों में कम ही देखने के लिए मिलेंगे। तो देखिए इसकी एक हम लीफ छुपा देते हैं तो बिल्कुल एक बटरफ्लाई जैसा ये लग रहा है। तो ये जो हमारे बाहर के गार्डन में अपने आप ग्रो हो जाता है और अब तो ये मिट्टी में इतना ज़्यादा फैल गया है कि ये अपने आप ही ग्रो हो जाता है। अपने आप ग्रो हुए प्लांट्स वाली वीडियो में हमने शेयर किया था कि ये प्लांट हमें ज़्यादा पसंद नहीं है और उसकी क्या वजह है ये भी आपसे शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम इस प्लांट को बाहर निकाल कर दिखाते हैं कि इसमें रूट्स होती हैं, बल्ब होता है या सकर्स होते हैं। तो जब इसको प्लांट को आप बाहर निकालेंगे तो किसी प्लांट में तो आपको बल्ब दिखाई देंगे और किसी प्लांट में ज़्यादा रूट्स दिखाई देंगी। लेकिन ये जो प्लांट है ये बल्ब से ही ग्रो किया जाता है मेनली। जैसे हमने आपको हल्दी वाली वीडियो में दिखाया था, हल्दी में भी कुछ ऐसी रूट्स होती हैं जिसमें ऑलरेडी वाटर होता है, तो वो प्लांट को फूड पहुंचाने का काम करती हैं एक तरह से। और तो उसी तरह बिल्कुल इसमें भी होता है। जैसे ये प्लांट अभी हमने मिट्टी से बाहर निकाला है तो इसमें आप देखेंगे बल्ब आपको नहीं दिखाई देगा और ये रूट्स ही दिखाई देंगी। तो ये रूट्स हैं, इसमें ऑलरेडी वाटर है जो कि प्लांट को भोजन एक तरह से देने का काम करता है। इसमें वाटर होता है तो वो प्लांट को पानी की कमी भी नहीं होने देता है। इसीलिए अगर सूखा भी होता है तो भी अपने आप से ग्रो होती ही रहती है घास एक जगह पर, इसीलिए हमारे गार्डन में ये ख़त्म नहीं होती है। अब हम दूसरे प्लांट्स आपको बाहर निकाल कर दिखाएंगे कि उनमें बल्ब होते हैं। तो बल्ब इसमें बहुत छोटे-छोटे से बनना शुरू हो जाते हैं और काफ़ी हेल्दी बल्ब भी हो जाते हैं। अगर सॉइल अच्छी मिल जाए और अच्छा इसको फैलने की जगह मिल जाए तो बल्ब हेल्दी भी हो जाएंगे, नहीं तो इसके जो बल्ब हैं ये इतने छोटे-छोटे होते हैं। अगर आपने ग्लेडियोलस का कॉर्म देखा है तो उसमें जो एक तरह से उसका छिलका रहता है, बिल्कुल उसी तरह इसी में भी बल्ब में ऊपर एक लेयर रहती है जो कि इसका कवर रहता है। और जब आप उसको हटाकर देखेंगे, स्क्रैच करेंगे तो उसमें भी रूट्स के जैसा आपको पानी ही दिखाई देगा। ऐसा लगेगा कोई पानी भरा हुआ मोती है, छोटे-छोटे मोती जैसे ये दिखाई देते हैं। और इसमें इस तरह से रूट्स होती हैं और ऊपर की तरफ पत्तियां बनती हैं। अगर किसी वजह से ये बल्ब टूट जाए, जैसे मान लीजिए आपको कहीं से ये प्लांट लेकर आना है और आप उनको जैसे ही मिट्टी से बाहर निकालते हैं और ये टूट जाते हैं, तो भी आप उन प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि लीव्स के नीचे जो का जो पोर्शन है, वाइट पोर्शन जो होता है, वो भी अगर आप ला करके पानी में रख देते हैं या मिट्टी में लगा देते हैं तो वो भी ग्रो हो जाता है। लेकिन इन बल्ब से ग्रो करना ज़्यादा आसान रहता है। अब हम इन प्लांट से इसलिए बहुत परेशान हैं क्योंकि ये जो छोटे छोटे बल्ब आप देख रहे हैं, ये मिट्टी में ख़त्म ही नहीं होते हैं। इतने छोटे छोटे मिक्स हो जाते हैं, अपने आप ही नए नए पौधे ग्रो हो जाते हैं। मान लीजिए किसी प्लांट से ख़त्म करना है पॉट से, फिर भी ये अपने आप ग्रो हो जाते हैं। तो ये है वो लीव्स जिनको बिना बल्ब के भी आप ग्रो कर सकते हैं। जैसे इस तरह की लीव्स आप कलेक्ट कीजिए और ये जो इसके नीचे की तरफ ये वाइट पोर्शन जो है, यहीं से इसमें रूट्स बनना शुरू हो जाएंगे और रूट्स के बाद इसमें बल्ब बनेंगे। जैसे कि आपने वीडियो के शुरू में देखा जिसमें रूट्स काफ़ी थी लेकिन उसमें बल्ब नहीं थे। तो ऐसे करते करते बल्ब प्रोड्यूस करता रहता है, मल्टीप्लाई होता रहता है ये प्लांट। ये हमारा एक कटर था जो कि टूट गया था, इसको अभी हमने ठीक कर लिया है। काफ़ी व्यूअर्स पूछते हैं कहाँ से लिया है, तो ये आपको ऑनलाइन ईजीली मिल जाएगा, आप ले सकते हैं और बहुत कम प्राइस में ये मिलता है। आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, आप लोकल नर्सरी पर भी सर्च कर सकते हैं। तो देखिए ये एक रेन लिली का पॉट है, इसमें से पापा ने बहुत बार ये जो इसके ऑक्सैलिस के प्लांट्स हैं ये अलग कर दिए हैं, निकाल दिए हैं, लेकिन फिर भी इसमें एक ना एक पौधा जमता ही रहता है, क्योंकि इनके जो बल्ब हैं इतने छोटे छोटे होते हैं, मिट्टी में मिक्स हुए होते हैं कि आप उनको अलग नहीं कर सकते हैं और कभी ना कभी वो उसमें मिल ही जाते हैं। उनको बिना किसी दवाई के यूज़ किए अगर आपको हटाना है तो सबसे अच्छा जो उपाय है इसका वो यही है कि जैसे ही ये उगते हुए दिखाई दें आप इनको तुरंत मिट्टी से बाहर निकाल दें, पॉट से बाहर निकाल दें, तो ये ख़त्म हो सकते हैं। अब देखिए हर पॉट में आप देखेंगे तो आपको देखने के लिए मिल ही जाएंगे, लेकिन पापा ने बहुत सारे पॉट्स में से इसको बाहर निकाल दिया है तो अब बहुत कम ही हमें ये देखने के लिए गार्डन में मिलते हैं। लेकिन जो बाहर गार्डन है ज़मीन में तो बहुत ही जगह ये अपने आप उग जाता है। जैसे ही स्प्रिंग सीजन स्टार्ट होगा, गर्मियों की शुरुआत होगी, अपने आप ये जगह जगह उग जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये एक फ्लावरिंग प्लांट है और बहुत खूबसूरत इन पे फ्लावर्स आते हैं। केयर के तो इस प्लांट की कोई खास ज़रूरत नहीं होती है और अपने आप ग्रो होता रहता है। बस जहाँ पर पानी भरने लगता है वहाँ पर ये ख़त्म हो जाता है क्योंकि बल्ब गल जाते हैं। कोई फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं है। सनलाइट अगर तीन चार घंटे की मिल जाती है, दो तीन घंटे की, तो भी आसानी से ग्रोथ कर जाता है, तो भी हरा भरा रहता है। तो आप इसको ग्रो भी कर सकते हैं अगर आपको इसके पिंक कलर के फ्लावर्स अच्छे लगते हैं। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.